हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका SABKA EDUCATION में। और आज हम लोग पढ़ेंगे Phase Diagram। तो चलिए इसे समझने के लिए चलते हैं SABKA EDUCATION में। सो फ्रेंड्स, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो से लाभ मिलता रहे। तो चलिए समझते हैं कि Phase Diagram क्या होता है। The existence of substance as a vapor, liquid, solid depend upon the condition of temperature and pressure. In a similar manner, a number of phase can coexist for a system in equilibrium also depend on temperature and pressure. जब सब्सटेंस का एग्जिस्टेंस होता है वेपर, लिक्विड एंड सॉलिड में, तो ये डिपेंड करता है कंडीशन पर, टेम्परेचर एंड प्रेशर का। जब नंबर ऑफ फेज को एग्जिस्ट करता है किसी इक्विलिब्रियम सिस्टम में, तो ये ऑल्सो डिपेंड करता है टेम्परेचर एंड प्रेशर पर। The equilibrium condition for any system may be completely by diagram have been temperature one axis and pressure decomposition on another axis. किसी सिस्टम का इक्विलिब्रियम कंडीशन में कंप्लीटली डायग्राम के दौरान वन एक्सिस पर टेम्परेचर होता है एंड अनदर एक्सिस पर प्रेशर होता है। Such diagram illustrated the condition of equilibria between various phase of system are called phase diagram. जब डायग्राम का इलस्ट्रेटेड होता है इक्विलिब्रिया कंडीशन में, तो सिस्टम के वेरियस फेज को हम लोग Phase Diagram कहते हैं। तो चलिए अब इसके डायग्राम को देखते हैं। ये देखिए Phase Diagram कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। और ये वाटर का Phase Diagram है। इधर आप देख सकते हैं कि इधर प्रेशर इंक्रीज हो रहा है और इधर टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। और इस पॉइंट पे आप देख सकते हैं कि ये तीनों पॉइंट कोएग्जिस्ट कर रहा है। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है। इधर आप देख सकते हैं कि वाटर आइस के फॉर्म में है सॉलिड। इधर आप देख सकते हैं कि वाटर लिक्विड के फॉर्म में है और इधर आप देख सकते हैं कि वाटर गैस के फॉर्म में है। और इस पॉइंट पर तीनों कोएग्जिस्ट कर रहा है, आप देख सकते हैं इधर से आइस है, इधर लिक्विड है और इधर गैस है। ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को टी एफ कहते हैं और इस पॉइंट को टी बी, आप देख सकते हैं। तो अब चलिए इसे आगे समझते हैं।
The phase diagram for system in equilibrium contains a number of lines, area and point of intersection, each of which has significance. Phase diagram equilibrium system में कंटेन्स करता है number of lines, area and intersection of point, जिसका अपना अलग सिग्निफिकेंस होता है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ फ्रेंड्स, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। तो हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। सभी के लिए थैंक यू.